अगर जिन्दगी में पंगा हो रहा है, तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है। जैसा कि फ्रेडरिक नीच्षे ने कहा था, जो तुम्हें नहीं तोड़ता, वो तुम्हें मजबूत बनाता है। हम सबको कभी ना कभी मुश्किलों से दो-चार होना पड़ता है। चाहे वो कोई अपना चला गया हो, करियर में ठोकर लगी हो या सेहत बिगड़ गई हो। नीच्षे के शब्द हमें बताते हैं कि इन्हीं मुश्किलों से हम और ताकतवर बनते हैं। देखो, जब हम टफ टाइम से गुजरते हैं, तो पहला थौट आता है हार मानने का। लेकिन यही चैलेंजस बार करने से हम नए-ना स्किल्स सीखते हैं और दिमागी तोर पर मजबूत होते हैं। हर बार जब तुम किसी मुश्किल को फेस करते हो और उसे हरा देते हो, तुम अपनी अंदर की ताकत को और अच्छी तरह समझने लगते हो। इससे तुम्हारी रिजिलियंस बढ़ती है। सुनो, यह सब इतना इजी नहीं होता। लेकिन इन एक्सपिरियंस से हम और भी पक्के खिलाड़ी बनते हैं। रिसर्च भी बताती है कि रिजिलियंस को स्ट्रॉंग नेटवर्ग, माइंद्फिलनेस और पॉजिटिव सोच से मजबूत किया जा सकता है। तो नेक्स टाइम जब तुम इसी मुश्किल में पड़ो, नीच शेके वर्ड्स यार करना है। जो तुम्हें नहीं बोड़ता, वो तुम्हें मजबूत बनाता है। चैलिंज को गले लगाओ, उससे सीखो, और और भी मजबूत बनता है। दोस्तों, धन्यवाद हो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और नोटिफिकेशन को बाओ, याद राओ, उन्हें इसी में चैनलज को प्रास है। पॉसिटिव बने रखे और अपले वीडियो में मुदे।